कि अपराधी घुमता है रोड पे और अब मुक्मंत्री आवास में बैठ करके परण काले इन दिन करता है वो दिन अब बिहार में कभी नहीं आने वला है विरोधी ये चीज को भूल जाएं कि अब 90 के दसक वाला बिहार आने वला कभी नहीं आगा बिहार में देखिए काफी चोटा सत्र है मांसू सत्र एक हपते का है और मुझे लगता है कि विकास के काम के जो भी एजिंडा आएगा उस पर काम होगा और सप्लिमेंटरी बजट भी है तो मुझे लगता है कि बिहार में काफी टेजी से भी एंडिय की सरकार में विकास होना है भारत की सरकार भी पु कराइम पर बोलने का कोई अधिकार नहीं है इसलिए कि जब जब बिपक्ष के लोग खास करके महागट बंदन के सरकार में रहते हैं तो पूरी तरह जंगलाज आता है और 90 के पर दसको आप याद करी कि जब पंदराशाल यह लोग राज किये थे तो किस तरह से जंगलाज ब्याप था उसमें इनको कुछ नहीं दिखाय पर रहा था उसमें लालु जी को क्राइम नहीं दिखाय पर रहा है अब उनको लगता है कि चसमा का पापर उन्हों को बढ़ाना प बैट करके परण का लेंदेन करता है वो दिन अब बिहार में कभी नहीं आने वला है विरोधी यह चीज़ को भूल जाए कब नब्यक के दसक वाला बिहार आने वला कभी नहीं आएगा विधान सवाद कुनाम में अभी एक समय एक साल बाकी है परले मांजी के पर दावा करन है हम लों का गट में दावा अपने अपना लोक करेंगे अच्छे बात है दावा करने और पूरा जो एकृम है इंगquality, कि इनको कितने सित्पर लगना है दावा तो समय है अभी लोग दावा करते थे बात वात दावा करते रहना चिजो दावा करेंगे तब तो फिर उनका एड़ेस्ट्रेमेंट होगा कि पखार के वितान सवा के अंदर 3 अदर से तो हम को स Paleuing करों Pandemie हम लोग तो चाहते हैं कि विदान सवाद चले और सरकार से स्वार जबाब करे पक्ष विपक्ष सब लोग करेंविधायकों के लिए बड़ा मोका होता है विदानसवा चलना जिसमें सवाल का जवाब होता है समस्याओं का समाधान नहीं है आप सवाल करिए सबाल करें जो बिहार में समस्यां हैं उनके समाधान के लिए सवाल किजिए तो निश्चित रुप से सरकार संतुष्ट करने वाली जवाब देगी सरकार काम करें कि उस पे यह हमलों का है कि विदान सबाद चले और सही से जवाब सवाल हो